हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और ये समाजशास्त्र की इग्नू सीरीज है और इसमें आज हम लोग samajik starikaran के जो विभिन्न वे हैं देखने के नज़रिया क्या है, जिसमें कि ऑलरेडी हम लोग इसके पहले वाले भाग में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। वेबर का नज़रिया देखे थे, हाँ, प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण के बारे में भी थोड़ी चर्चा किए थे, लेकिन आज उसको हम लोग थोड़ा और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। द्वंद्ववादी नज़रिया क्या है, जिसमें karl marx की बात हम लोगों ने की थी, तो उसके बारे में भी डिस्कस हम लोगों ने किया था। आज हम लोग ये आ, कुछ ऐसे और थिंकर रह गए हैं, जैसे कि आप लोग Tumin के बारे में सुनते हैं या फिर टालकट पार्सन्स के बारे में सम, आ, सुनते हैं, तो आखिर में इन लोगों ने samajik starikaran के प्रति अपना क्या दृष्टिकोण अपनाया था, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग समझते हैं samajik starikaran का अर्थ जो होता है वो व्यक्तियों में श्रेष्ठता और हीनता के संबंधों का होना होता है। इस प्रकार के सिद्धांत जो होते हैं राज्य और समाज द्वारा माने और लागू किए जाने वाले नियमों और मूल्यों के समन्वय से संचालित होते हैं। टालकट पार्सन्स की अगर बात करें तो इन्होंने कहा है कि सामाजिक संबंधों के पैटर्नीकरण या क्रम स्थापन को समाज के स्तरीकरण पद्धति का नाम इन्होंने दिया है। तो अगर ये आप लोगों को कुछ की टर्म मिलेंगे, पैटर्नीकरण की बात आती है या फिर क्रम स्थापन की बात आती है, तो इससे टालकट पार्सन्स का नाम जुड़ता है। सामाजिक संबंधों के क्रम स्थापन में क्या-क्या आता है, तो इसमें मूल्य व्यवस्था, सत्ताधिकार का ढांचा क्या है, स्ट्रक्चर कैसा है, लोगों में सत्ता किस प्रकार से बटी हुई है, प्रदत्त है या फिर उपलब्धि के आधार पर है, नियमों का अनुपालन कैसे किया जाता है या फिर उनसे समाज में किस प्रकार का विचलन पाया जाता है, इत्यादि समेत अनेक परिवर्ती शामिल होते हैं। पार्सन्स का यहाँ पे एक कथन है जो कि आप लोग याद रखिएगा कि samajik starikaran को यहाँ व्यक्तियों का प्रभेदी श्रेणीकरण माना जाता है, जो एक निश्चित सामाजिक व्यवस्था की रचना करते हैं और जो सामाजिक दृष्टि से महत्वपूर्ण संदर्भों में एक दूसरे को श्रेष्ठ और हीन का दर्जा देते हैं। तो ये जो कथन है टालकट पार्सन्स का, आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये इग्नू के बुक में कथन दिया गया है। इससे यह स्पष्ट है कि पार्सन्स का नज़रिया जो है वो सर्वांगी या व्यवस्था से जुड़ा है, क्योंकि इसमें मुख्यतः समाज के विभिन्न पहलुओं के क्रम स्थापन या एकीकरण को महत्व दीवा, सॉरी, दिया गया है। टालकट पार्सन्स ऐसा कहते हैं कि हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि समाज में द्वंद्व ही नहीं होता है या विरोध ही नहीं होता है, या फिर ये भी नहीं कह सकते हैं कि समाज में बिल्कुल एकीकरण की कंडीशन होती है। कोई भी समय जो समाज होता है वो हमेशा द्वंद्व की स्थिति में नहीं रह सकता है, क्योंकि अगर समाज में हमें सिर्फ द्वंद्व दिखाई देगा तो समाज फिर आगे को बढ़ ही नहीं पाएगा और कोई भी समाज पूर्णतः एकीकृत भी नहीं रह सकता है। सभी मानव समाजों का जो सार है वो गतिशील संतुलन है, अर्थात गतिशीलता भी समाज में पाई जाती है, समाज में परिवर्तन भी होता है, लेकिन एक संतुलन की स्थिति को लिए हुए उसमें बहुत ज़्यादा विरोधाभास नहीं दिखाई देता है, कन्फ्लिक्ट की कंडीशन नहीं दिखाई देती है। इस प्रकार के दृष्टिकोणों को समाज के अध्ययन का प्रकार्यवादी सिद्धांत कहते हैं। इसको कार्यपरक सिद्धांत भी कहते हैं, तो ये आप लोग याद रखिएगा। प्रकार्यवादी नज़रिया आखिर में क्या है? तो प्रकार्यवादी, इसको आप लोग थोड़ा हाईलाइट कर लीजिएगा। प्रकार्यवादी नज़रिया आखिर में क्या कहता है, ऑलरेडी हम लोग पिछले लेक्चर में डिस्कस किए थे, लेकिन इसको हम लोग Davis और मूर के नज़रिए से देखेंगे। प्रकार्य शब्द सामाजिक पद्धति के रख रखाव के लिए अर्थव्यवस्था, नीति, धर्म इत्यादि पहलुओं के सकारात्मक परिणामों को दर्शाने के अर्थ में प्रयुक्त होता है। इसीलिए प्रकार्यवादी या कार्यपरक सिद्धांत जो है वो samajik starikaran को अपरिहार्य घटना मानता है, अर्थात हम उसको समाज से अलग करके नहीं देख सकते हैं। samajik starikaran जो है वो समाज का एक अभिन्न अंग है, उसको हम उसे दरकिनार नहीं कर सकते हैं। एक व्यक्ति सभी आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम नहीं होता है। ये आप सभी को भी पता है कि कोई भी सिंगल व्यक्ति जो है वो अपने सारे के सारे काम खुद नहीं कर सकता है। हमें प्रत्येक कार्य के लिए, हम कुछ कार्य तो अपने खुद कर सकते हैं, लेकिन अन्य सभी कार्यों के लिए, सभी कार्यों की अगर बात करें तो हमें किसी न किसी से हेल्प की, मदद की ज़रूरत ज़रूर होती है। हम किसी दूसरे पे निर्भर रहते हैं। जैसे कि अगर सब्जी लाने की बात है या फिर दूध लाने की बात है, न्यूज़पेपर लाने की बात है, या हमें कहीं जाने की बात है, कहीं रहने की बात है, कहीं घूमने की बात है, तो कहीं ना कहीं हम विभिन्न व्यक्तियों से निर्भर रहते हैं, उनके ऊपर हम निर्भर रहते हैं। तो एक व्यक्ति सभी आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम नहीं होता है। इनकी पूर्ति के लिए विभिन्न भिन्न रुचि और योग्यता वाले व्यक्तियों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि हमें गाना सुनना अच्छा लगता है तो हम खुद गाना गा के नहीं सुन सकते हैं। हमारे लिए बहुत ऐसे सिंगर हैं जिनके गाने हमें पसंद हैं और हम उन्हें सुनते हैं। या फिर हमें अगर डांस पसंद है, मूवीज़ पसंद है, हम हर इतनी अच्छी एक्टिंग नहीं कर सकते हैं हर चीज़ के लिए। अगर एक्टिंग करेंगे तो हम खुद नहीं देख पाएंगे सही से। तो जो लोग अच्छे एक्टर्स होते हैं उनकी मूवीज़ हम देखते हैं, या जो भी आप लोग सीरियल देखते होंगे, वेब सीरीज़ देखते होंगे, तो उसको इंटरटेन करते हैं हम लोग, मनोरंजन करते हैं। तो इस प्रकार से हम किसी भी ज़रूरत को अपने देखें तो हम दूसरों पे निर्भर ज़रूर होते हैं। इसलिए विभिन्न व्यक्ति जो कार्य करते हैं उनके महत्व के अनुसार ही samajik starikaran और क्रम परंपरा बनती है। Davis aur Moore आखिर में इस बारे में क्या कहते हैं, इसके बारे में हम लोग समझते हैं, क्योंकि जब भी samajik starikaran के प्रकार्यात्मक नज़रिए की या प्रकार्यात्मक सिद्धांत की बात आती है तो किंग्सले Davis और विल्बर्ट ई मूर की चर्चा जरूर होती है। इनके बिना samajik starikaran का प्रकार्यात्मक सिद्धांत जो है वो अधूरा है। तो किंग्सले Davis और विल्बर्ट ई मूर ने samajik starikaran के जिस कार्यपरक सिद्धांत का प्रतिपादन किया है वह उपरोक्त चरित्र चित्रण के अनुरूप है। इस सिद्धांत की मुख्य विशेषताएं इस प्रकार हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को इग्नू के बुक से मैंने ये इमेज लिया है, आप लोग देख सकते हैं कि samajik starikaran का जो प्रकार्यात्मक सिद्धांत है वो क्या कहा कहता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे हेडिंग भी दिया गया है, वैयक्तिक स्तर और शक्ति में विभिन्नताएं। तो आप यहाँ पे एक बुजुर्ग है, हो सकता है कि ये सरपंच भी हों, तो इनकी अपनी समाज में जो स्थिति है, जो इनको एक इज्जत दी जाती है, रिस्पेक्ट दी जाती है, वो समाज के विभिन्न व्यक्तियों से इनको अलग करती है। तो इस प्रकार से ये इग्नू के बुक में एक इमेज दिया गया था जिसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, जिसको कि कहा गया है इग्नू के बुक में कि जो किंग्सली Davis और विल्बर्ट ई मूर हैं, इन्होंने जो प्रकार्यात्मक सिद्धांत दिया है samajik starikaran का, उसमें ये इमेज बहुत ज़्यादा फिट होती है। अब इन्होंने आखिर में आ, कुछ इसके जो मुख्य लक्षण बताए हैं वो कौन-कौन से हैं, तो इसको हम लोग देखते हैं कि पहली बात इन्होंने कही है कि samajik starikaran अपरिहार्य है, अर्थात इसको हम उस समाज से अलग करके नहीं सोच सकते हैं। विभिन्न कार्यों के लिए विभेदी रुचि अर्थात विभिन्न रुचि और योग्यता की आवश्यकता पड़ती है। सामाजिक स्थानों और दायित्वों का विभेदी मूल्यांकन होता है और वहीं पे विभिन्न प्रकारों से जुड़े विभेदी महत्व के आधार पर उन्हें पारितोषिक या फिर पुरस्कार दिया जाता है और मूल्य और पुरस्कार ही सामाजिक अंतर और स्तरीकरण को जन्म देते हैं। तो जितने बड़े पद होते हैं, जितने ही उत्तरदायित्व होते हैं, उतनी ही उसे संबंधित भूमिकाएं होती हैं और उसी के अनुसार उन्हें पुरस्कार दिया जाता है और उसी के अनुसार हमें समाज में अंतर दिखाई देता है जो कि स्तरीकरण को जन्म देता है। तो ये बात तो किंग्सले Davis और विल्बर्ट ई मूर ने कही थी, लेकिन जब आप लोग पढ़ते होंगे कि किंग्सले Davis और विल्बर्ट ई मूर ने जो प्रकार्यात्मक सिद्धांत दिया samajik starikaran का, उसकी कड़ी आलोचना Tumin के द्वारा की गई थी। तो जो इग्नू के बुक में Tumin की मीमांसा अर्थात इनकी जो आ, अपने पक्ष रहे हैं, आखिर में क्या रहा है, उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि Davis मूर के सिद्धांत की मेलविन एम Tumin ने कड़ी आलोचना की है, जिन्होंने एक नैसर्गिक लक्षण के रूप में कि ये एक नेचुरल सा है कि हमें जो सोशल स्ट्रक्चर है इसमें samajik starikaran दिखाई देता ही देता है, तो इसको इन्होंने चुनौती दी थी। तो नैसर्गिक लक्षण के रूप में samajik starikaran को इन्होंने चुनौती दी थी। इन्होंने कहा कि उन्हें जो है samajik starikaran की आवश्यकता के प्रकार्यात्मक महत्व की ऐतिहासिक मान्यता पर संदेह था। Tumin कहते हैं कि हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये जो हमें samajik starikaran दिख रहा है ये एक ऐतिहासिक रूप से चली आ रही है, आ, इसको एक मान्यता मिल गई है कि समाज में ये अपरिहार्य है, होना ही होना है। Tumin के अनुसार Davis और मूर ने अधिक या कम सत्ताधिकारी और प्रतिष्ठा की स्थितियों की जो धारणा पेश की वह पुनरुक्ति और दोषपूर्ण क्रियाविधि है। तो Tumin कहते हैं कि जो Davis और मूर ने कहा है कि कोई कम किसी के पास अधिकार होता है, किसी के पास ज़्यादा होता है, उसी के अनुसार उनको पुरस्कार भी दिया जाता है, उनकी समाज में प्रतिष्ठा होती है और इसी के अनुसार हमें समाज में स्तरीकरण देखने को मिलता है। इन सारे कॉन्सेप्ट को जो Tumin है इन्होंने दोषपूर्ण क्रियाविधि माना है, ये इससे असहमत थे। थोड़ा सा और इसको हम लोग एलेबोरेट करके देखते हैं। इन ये कहते हैं कि कार्य का आवंटन और उसका निष्पादन स्थितियों के बजाय पुरस्कारों का आधार है। तो इन्होंने कहा कि जो कार्य का आवंटन है, जो कार्य का बंटवारा किया जा रहा है या फिर उस कार्य को कैसे किया जा रहा है, यह उस जो स्थिति है, पद है, उसके बजाय पुरस्कारों के आधार पर है। Davis मूर ने एक कम कार्यपरक और अधिक कार्यपरक के बीच जो भेद किया है Tumin के अनुसार वह भी भ्रामक है, क्योंकि एक इंजीनियर की अगर बात करें तो वो एक टेक्नीशियन से ज़्यादा हायर पोस्ट पे होता है, लेकिन Tumin ये कहते हैं कि एक इंजीनियर किसी भी कार्य को श्रमिकों और अन्य कर्मियों के समान रूप से महत्वपूर्ण योगदान के बिना पूरा नहीं कर सकता है। तो कोई एक इंजीनियर है, उसके जितने भी महत्वपूर्ण कार्य हैं, लेकिन वो सिर्फ अकेले उस कार्य को पूरा नहीं कर सकता है, उतना ही योगदान उसके अंडर में जो श्रमिक वर्ग है या फिर अन्य वर्कर्स हैं उनका भी उतना ही योगदान होता है। श्रम का विभाजन एक आवश्यकता है।
Tumin ने कहा कि श्रम का विभाजन जो है वो एक आवश्यकता है, ना कि ये समाज में अपरिहार्य है। मगर जैसा Davis मूर का विचार था, सामाजिक विभेदन जो है वो आवश्यकता नहीं है। यहीं पे Tumin और Davis और मूर के विचार जो हैं वो अलग दिखते हैं कि इन्होंने कहा कि श्रम की विभाजन जो है उस समाज में एक आवश्यकता है। किसने कहा? Tumin ने कहा। लेकिन किंग्सले Davis और मूर कहते हैं कि नहीं, यह एक आवश्यकता नहीं है। कार्यपरक सिद्धांत को सामान्य और अनिश्चित माना जाता है क्योंकि ये समाजों में ये यह समाजों में व्याप्त असमानताओं और श्रेणियों का निर्धारण करने वाले कारकों के बारे में कुछ नहीं बताता है। यहीं पे Ralph Daharendarf की बात करें तो इन्होंने कहा है कि स्तरीकरण न तो मानव स्वभाव में निहित होता है। Ralph Daharendarf की अगर यहाँ पे बात करें तो इन्होंने कहा कि ये मानव के स्वभाव में निहित नहीं होता है, कोई जन्म के साथ ही स्तरीकरण की भावना नहीं लेके आता है, न ही यह निजी संपत्ति के ऐतिहासिक रूप से संदेहास्पद संदेहास्पद अवधारणा में है, बल्कि यह समाज के सत्ताधारी ढांचे में निहित होता है। तो Ralph Daharendarf ने सत्ताधारी ढांचे में samajik starikaran को निहित बताया है। ये इनका एक की टर्म है जिसको आप लोग याद रखिएगा, जो नियमों और आदेशों को बनाए रखने के लिए जरूरी है कि आखिर में किस प्रकार से नियम या आदेश आगे को बढ़ते रहें। इसके लिए जो हमें Social Stratification दिखता है वो सत्ताधारी ढांचे में दिखता है। यहाँ पे जो ये बुक थी, जो सॉरी जो ये चैप्टर था तो कि samajik starikaran के प्रति विभिन्न विचारकों के नज़रिया क्या है। ऑलरेडी इसमें हम लोग वेबर के नज़रिया को डिस्कस कर चुके हैं, द्वंद्ववादी जो karl marx का नज़रिया है उसको भी हम लोग डिस्कस कर लिए। इसमें कुछ और विचारक छूट गए थे, जैसे कि Ralph Daharendarf की बात हुई, Tumin की बात हुई, किंग्सले Davis और मूर ने किस प्रकार से इसके बारे में बात की है। तो यहाँ पे इग्नू के बुक में आखिर में इन सारे मैटर्स जो होते हैं या मटेरियल्स होते हैं, कंटेंट होते हैं, उनको किस बुक से लिया गया है, तो यहाँ पे कुछ किताबें भी दी रहती हैं। तो मैंने यहाँ पे इसलिए मेंशन कर दिया है कि एटलीस्ट आप लोगों को इन बुक्स और राइटर के नाम या थिंकर्स के नाम याद रखें रहेंगे। जैसे कि प्री इंडस्ट्रियल स्ट्रेटिफिकेशन सिस्टम ये एम जी स्मिथ का है, ये आप लोग नोट कर लीजिएगा। वहीं पे social structure and mobility in economic development जो है एस एम लिपसेट और एन जे स्मेल्सर की है।
आप लोग जब बुक का नाम देखेंगे और थिंकर्स को देखेंगे तो आप लोगों को ये समझ में आएगा कि ये सारे बुक्स जो हैं वो एक किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में ज़रूर पूछ दिए जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये बुक्स हैं, इसलिए आप लोग याद रखिएगा। वहीं पे सम प्रिंसिपल ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन जो है वो मेलविन एम Tumin का है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे कुछ कंटेंट जो है वो मैक्स वेबर के क्लास स्टेटस और पार्टी से भी लिया गया था, तो ये भी बुक मैक्स वेबर की है, आप लोग याद रखिएगा। क्लास स्टेटस और पार्टी जो है वो, इसको हम लोग सीएसपी भी कहते हैं, सीएसपी, ये आप लोग याद रखिएगा, सीएसपी। तो क्लास स्टेटस और पार्टी, ये कॉन्सेप्ट ही <clears throat> sorry max weber के द्वारा दिया गया है। वहीं पे एक और बुक है ये from Max Weber essays in sociology, जो कि एच एच गर्थ और सी डब्ल्यू मिल्स के द्वारा लिखी गई थी। तो ये कुछ चार पांच पुस्तकें थी जिनके थिंकर्स के नाम भी यहाँ पे लिखे गए हैं, राइटर के नाम, जो कि आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। अगर इसको एक अलग बुक पे, नोटबुक पे आप लोग राइटर्स और बुक्स के नाम लिखते जाएंगे तो आप लोगों के पास एक अच्छी Sociology से रिलेटेड कंटेंट जो कि बुक्स और थिंकर्स की है वो एक कलेक्शन हो जाएगा। और मैं ट्राई करूँगी कि अभी जो भी चैप्टर ख़त्म होंगे उसके बाद जो ये कुछ उपयोगी पुस्तकों की जो लिस्ट होती है वो मैं मेंशन कर दिया करूँगी, तो इससे आप लोगों की एक अच्छी खासी लिस्ट जो है वो तैयार हो जाएगी, तो आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए वो काफ़ी हेल्पफुल होगी। उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में भारत में जाति और वर्ग के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि एक चैप्टर है samajik starikaran के अंतर्गत। हालांकि भारत में जाति और वर्ग एक अलग से चैप्टर भी है, तो सॉरी हाँ एक अलग से बुक भी है जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम लोग भारत में जाति एवं वर्ग का एक ब्रीफ डिस्कशन जो है नेक्स्ट लेसन है, नेक्स्ट चैप्टर है, उसका हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। अगर आप लोगों को मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक किया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए, हमें कमेंट करके बताया करिए। धन्यवाद।